जय गो माता मित्रों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप भी गो माता के भक्त हैं तो कमेंट के अंदर जय गो माता ज़रूर लिखें ताकि ऐसी जानकारियाँ आपको मिलती रहे। दोस्तों, गो माता जिनके अंदर 33 कोटि देवी देवताओं का आशीर्वाद पाया जाता है। अगर दोस्तों कोई भक्त अपने जीवन के अंदर समस्याओं का सामना कर रहा है और समस्याएँ भी ऐसी जो समाप्त होने का नाम नहीं ले पा रही है, अगर आप सच्चे मन से गोमाता की सेवा करते हैं तो दोस्तों आपके जीवन के अंदर वह समस्याएँ समाप्त हो जाती है और आपको कभी भी किसी प्रकार का कोई भी दुख देखना नहीं पड़ता। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि गोमाता के मुख के अंदर साक्षात देवी लक्ष्मी का वास माना जाता है। जहाँ पर गोमाता हंसती खिलखिलाती रहती है, वहाँ पर माता लक्ष्मी सदैव के लिए अपना निवास बना लेती है और वहाँ से कभी भी नहीं जाती है। दोस्तों, इसी तरह गौ माता के अग्रभाग के अंदर माता लक्ष्मी, भगवान श्री गणेश आदि निवास करते हैं, जो आपको सुख समृद्धि देने का कार्य करते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप अपने जीवन के अंदर चाहते हैं कि गरीबी दूर हो, आपके जीवन के अंदर धन धान्य भरपूर बना रहे, तो आपको गौ माता के इन अंगों को जरूर छूना चाहिए। लेकिन दोस्तों, सबसे पहले आपको क्या करना है, रोजाना एक नियम बना लें कि आप जब भी अपने घर के अंदर रोटी बनाएं, पहली रोटी आपको हमेशा गौ माता के नाम की बनानी चाहिए। क्योंकि दोस्तों, जब आप अपने घर का पहला अनाज गौ माता के निमित्त करते हैं तो दोस्तों बाकी का अनाज सात्विक हो जाता है और साथ ही साथ भगवान श्री कृष्ण की कृपा आपके ऊपर बनी रहती है, जिसकी वजह से आप अपने घर के अंदर चहु और खुशियाँ देखते हैं। और लेकिन दोस्तों, रोटी साधारण नहीं खिलाएं। जब भी आप क्या करें, उपाय के अनुरूप खिलाएं कि आप घर से बाहर निकलते हैं, घर से बाहर निकलते समय आप रोटी लें और रोटी के साथ थोड़ा सा गुड़ या कोई मीठा मिठाई का भोग अवश्य लें। उसके बाद दोस्तों, उस रोटी को लेकर आप जब भी आप अपने कार्य से बाहर निकलते हैं, घर से जाने वाले होते हैं, उस समय गौ माता के मुख के अंदर वह रोटी खिला दें और आप गौ माता के चरण स्पर्श करें। और चरण स्पर्श करने के बाद अगर आप किसी कार्य के लिए जाते हैं तो दोस्तों समझ लीजिए कि आपका वह कार्य निश्चित तौर पर पूरा हो जाता है और आपको आपके कार्य के अंदर कभी भी रुकावट देखने को नहीं मिलती है। इतना प्रभावशाली यह उपाय माना जाता है। इसी तरह दोस्तों, अब बात करते हैं कि धन प्राप्ति हेतु आप गौ माता के किस अंग को छुएं। दोस्तों, लाख प्रयत्न करने के बाद भी धन आगमन आपकी कुंडली के अंदर नहीं है। बस साधारण सा आपको काम करना है। क्या करें कि आप अपने घर के अंदर मीठे चावल बनाएं, मीठे चावल बनाएं और उसके अंदर थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी डाल दें, जो कि आपकी कुंडली को मजबूत करने के लिए, आपकी कुंडली के अंदर धन का भाव लाने के लिए। ऐसा करने के बाद आप क्या करें, कि आपके आसपास कहीं गोमाता निवास करते हैं तो वहाँ या फिर किसी गौशाला के अंदर आप चले जाएँ और वहाँ पर जाने के बाद गौ माता को आप चावल खिलाएँ। और दोस्तों, जब गौ माता चावल खाने वाले होते हैं उस समय आप उनके गले के नीचे जो भाग लटकता रहता है, कोमल सा भाग रहता है, आप क्या करें, आप ऊपर से नीचे की तरफ और नीचे से ऊपर की तरफ लगातार आप गौ माता की गर्दन को सहलाते रहें। ऐसा करना दोस्तों गौ माता को बहुत ज़्यादा पसंद होता है और आप जिस प्रकार गौ माता को आनंदमय कर देते हैं उसी प्रकार आपकी कुंडली और आपकी किस्मत भी उसी प्रकार आनंदमय हो जाते हैं। कैसा भी क्रोध क्यों न हो आपका दूर होने लगता है, कैसा भी आपके भाग्य के अंदर अवनति क्यों न हो उन्नति के अंदर बदल जाती है और आपके जीवन के अंदर सारे विकार अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं। बस आप गौ माता के गर्दन के नीचे के वह भाग को सहलाते हुए आप उन्हें मीठे चावल जरूर खिलाएं। इसी तरह दोस्तों, अगर आप अपने जीवन के अंदर संतान सुख से वंचित है, विवाह होने के बाद भी आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, या फिर आपकी संतान है तो बिगड़ेल है, या फिर अस्वस्थ रहती है और आप चाहते हैं कि आपको गौ माता की वह कृपा मिले, तब दोस्तों एक छोटा सा उपाय आपके जीवन के अंदर वह कार्य को बना देता है। दोस्तों, जब भी आप क्या करें कि गौ माता आपके आसपास कहीं गाय का बाड़ा हो या आप स्वयं गौ माता अपने घर के अंदर पालते हैं, तब आपको यह उपाय करना चाहिए। आप क्या करें कि आप बस मात्र अपने पास जहां भी गौ माता दुहती है उस समय आपको जाना है और उस समय आप क्या करें, अपने घर से कुछ चीज़ या हरी घास गौ माता को खिलाने के लिए ज़रूर लेकर जाएं और आप गौ माता के मुख के आगे वह चीज़ रख दें खिलाने के लिए। उसके बाद गौ माता के माथे पर आप स्पर्श करें और उनके पैरों का आशीर्वाद लें, उनके कान के अंदर अपनी संतान संबंधी जो भी समस्याएं हैं वह बोल दें। और उसके बाद दोस्तों दुहती गाय को आप स्वयं दुहना चाहते हैं तो आप दुहें या फिर दुहती गाय को देखें और उसके बाद अपनी हथेली पर आपको दुहती गाय का दूध लेना है। दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें, वह दूध आप ले और लेने के बाद वह दूध आपको अपने नाभि पर लगाना है। आप बस मात्र दुहती गाय का दूध ताज़ा, जिस समय एक मिनट भी दूध को निकले हुए ना हुआ हो, वह दूध आप अपनी नाभि पर लगाएं और नाभि पर लगाने के बाद संतान सुख की प्रार्थना करें। दोस्तों, दुनिया की कोई भी ताकत आपको अच्छी संतान प्राप्ति का योग बनाने से नहीं रोक सकती। लेकिन दोस्तों, इस बात का ध्यान रखें, यह उपाय आपको बराबर तीन दिन तक करना होगा और जब तीन दिन तक आप उपाय करेंगे, गौ माता को नियमित कुछ न कुछ चीज खाने के लिए आप जरूर अपने साथ लेकर जाएं। और अगर दोस्तों आप अपनी जिद्दी संतान को सुधारने के लिए उपाय करना चाहते हैं, तब आप क्या करें, उस दूध को अपने साथ ले जाएं और उसको अपने बच्चे को रोटी के अंदर या किसी भी चीज़ के अंदर वह दूध डालकर आप खिला दें और गौ माता से अपने संतान की अच्छी प्रार्थना करें। समझ लीजिए कि आपका वह कार्य आसानी से संपन्न हो जाता है। इसी तरह दोस्तों, अगर आपके घर के अंदर वास्तु दोष हो और दूर होने का नाम नहीं ले पा रहा है, लाख प्रयत्न करने के बाद भी वास्तु का दोष आपसे समाप्त नहीं होता है, तो एक आप काम करें कि गोमाता का गोबर लें। और दोस्तों ध्यान रहे कि गोबर का कंडा नहीं लेना चाहिए, बल्कि जिस प्रकार से गोबर जमीन के अंदर गिर जाता है और वहीं पर सूख जाता है उसे कंडा कहा जाता है। और दोस्तों वह कंडा अर्थात सूखा गोबर आपको लेना है, उसे दोस्तों अपने घर के अंदर लेकर आया जाए और तीन चार टुकड़ों के अंदर काट लें। उसके बाद चूल्हे गैस या के ऊपर आप अंगारे बना लें। और दोस्तों अंगारे बनाने के बाद आप क्या करें, अपने घर के अंदर उस गोबर के कंडों का जो धुआं होता है उसके अंदर कुछ चीज़ें डालने के बाद अपने घर के अंदर उसकी धुनी लगाएं, जिसके अंदर दोस्तों थोड़ा सा कपूर का पाउडर, थोड़ा सा उसके अंदर इलायची और थोड़ा सा उसके अंदर जो आप घर के अंदर समुद्री नमक काम में लेते हैं वह मात्र डालते हैं। और दोस्तों वह डालने के बाद आप अपने संपूर्ण घर के अंदर आप धूनी जलाएं और जहां पर वास्तु दोष होता है वहां पर उसके बाद उस धूनी को रख दें। दोस्तों आप देखेंगे बस मात्र आपने चार से पांच बार यह उपाय कर लिया, सफलता आपके कदम चूमने लगती है। आपके घर का कैसा भी वास्तु दोष क्यों न हो उसी समय जलकर समाप्त हो जाता है और आपको वह प्रभावित नहीं कर पाता है। इसी तरह दोस्तों अगर आप लक्ष्मी जी का आगमन आपके घर के अंदर चाहते हैं और आपके घर के अंदर लक्ष्मी जी की सदैव चाहते हैं कि आपके जीवन के ऊपर उनकी कल्पना बनी रहे, तो गौ माता के चरणों की जो मिट्टी होती है उसे एक लाल कपड़े के अंदर बांधकर उसकी पोटली बनाकर आप अपने घर के अंदर लेकर आ जाएं और अपने घर के मुख्य द्वार के ऊपर उस पोटली को दोस्तों बांध दें। कैसा भी क्यों न कार्य हो आपका निश्चित तौर पर बनता है। साक्षात माता लक्ष्मी आपके घर के अंदर निवास करने के लिए आते हैं और आपको आपके जीवन के अंदर असफलताएं प्रभावित नहीं कर पाती है। तो उम्मीद करता हूं कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस प्रकार की अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि ऐसी जानकारियां आपको मिलती रहेगी। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता मित्रों।